हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में Tata Power के थर्ड क्वार्टर के नंबर्स के बारे में। जी हाँ, कंपनी के Q3 results आउट हो चुके हैं। तो नंबर्स किस तरीके के निकल कर आए हैं हम सबसे पहले तो उसको एनालिसिस करेंगे, फिर समझेंगे कि बाजार की एक्सपेक्टेशंस क्या थी, उसके हिसाब से कंपनी के नंबर्स किस प्रकार के आए हैं। एंड डेफिनेटली फिर समझेंगे कि यहाँ पर मंडे को स्टॉक में इसका रिएक्शन क्या देखने को मिलेगा। तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर, लेकिन दोस्तों उससे पहले अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम कंपनी के नंबर्स पर आ चुके हैं और कंपनी के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स को हम समझने वाले हैं। तो समझते हैं दोस्तों नंबर्स को। सबसे पहले कंपनी की हम बात करेंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस के बारे में, यानी कंपनी का रेवेन्यू दोस्तों कितना आता हुआ देखने को मिला है। तो रेवेन्यू में दोस्तों कंपनी का पिछले साल का जो रेवेन्यू था वो करीबन था 14,129.12 करोड़। 14,129.12 करोड़ से दोस्तों बढ़कर कंपनी का रेवेन्यू 14,651 करोड़ पर हो गया, यानी कंपनी का रेवेन्यू सालाना तौर पर आपको इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। लेकिन पिछले साल दोस्तों, सॉरी पिछले क्वार्टर में कंपनी का जो रेवेन्यू आया था वो आया था दोस्तों करीबन 15,738.03 करोड़, और ये घटकर कितना रह गया, चौदह हज़ार छः सौ इक्यावन करोड़, यानी मोर देन कंपनी का रेवेन्यू थाउजेंड करोड़ आपको कम आता हुआ देखने को मिला है पिछले क्वार्टर से। जी हाँ, तो यहाँ पर वाई वाई तो दोस्तों कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है, बट क्यू ऑन क्यू तौर पे कंपनी का रेवेन्यू जो है वो हमको डिक्लाइन होता हुआ नजर आया है। यही बात करते हैं कंपनी के टोटल इनकम के बारे में। तो फ्रेंड्स कंपनी की टोटल इनकम पिछले आ, साल थी करीबन 14,401 करोड़, लेकिन इस बार वो बढ़कर 15,294 करोड़ पर आती हुई देखने को मिली। यानी कंपनी का जो ओवरऑल टोटल कंपनी की जो रेवेन्यू है, टोटल इनकम है बेसिकली, वो तो सालाना तौर पर बढ़ी है, बट क्यू वन के तौर पर तो बढ़ ही नहीं सकती थी, क्योंकि दोस्तों कंपनी का ओवरऑल आप देख सकते हैं रेवेन्यू में इतना बड़ा गैप है। तो इसीलिए दोस्तों पिछले क्वार्टर में कंपनी की जो टोटल इनकम थी वो 16,030 करोड़ थी, जो घटकर 15,294 करोड़ पर आई है। बल्कि अगर इस बार देखेंगे तो जो कंपनी के अदर इनकम वाला सेक्शन है, ये जो अदर इनकम वाला सेक्शन है वो उसमें कंपनी ने इस बार अदर इनकम 643 करोड़ रिपोर्ट करी है। वो पिछले साल तक 272 करोड़ थी, उससे पहले 291 करोड़ थी। उसके बावजूद भी दोस्तों कंपनी बीट नहीं कर पाई पिछले क्वार्टर के परफॉर्मेंस को टोटल इनकम में। तो इस बार ये कह सकते हैं कि कंपनी की परफॉर्मेंस क्यू ऑन क्यू तौर पर हमको उतनी स्ट्रांग अभी तक तो नज़र नहीं आ रही है। अब दोस्तों बात करते हैं कंपनी का नेट प्रॉफिट के बारे में। कितना दोस्तों कंपनी का नेट प्रॉफिट रहा है इस पीरियड के अंदर, चलिए वो देख लेते हैं। पिछले साल दोस्तों कंपनी का जो मुनाफा था वो था करीबन 1052.14 करोड़। 1052.14 करोड़ से कंपनी का मुनाफा बढ़कर 1076.12 करोड़ पर हमको आता हुआ नजर आया, यानी कंपनी का जो टोटल प्रॉफिट है वो इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है, ये हम साफ-साफ कह सकते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा इंक्रीज है, बट बेसिकली इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। वहीं दोस्तों जो पिछला क्वार्टर था उसमें कंपनी ने मुनाफा रिपोर्ट किया था 1017.
पॉइंट फोर वन करोड़ का। तो मुनाफा तो क्यू ऑन क्यू तौर पर हमको बढ़ता हुआ नजर आया, रेवेन्यू घटा है बट मुनाफा है जो है वो क्यू ऑन क्यू तौर पर बढ़ा है और वाई ओ वाई तौर पर भी बढ़ा है। तो मुनाफे में तो हमको इंक्रीज देखने को मिलेगा, मुनाफा तो हमको बढ़ता हुआ नजर आएगा, ये बात साफ है, इसमें कोई डाउट नहीं है। इसके बाद दोस्तों आते हैं कंपनी के हम ईपीएस पर, अर्निंग पर इक्विटी शेयर कितनी है दोस्तों कंपनी की। तो देखिए दो अर्निंग्स है, दो ईपीएस कंपनी के होते हैं। तो पहला वाला जो ईपीएस है उसमें आप देख सकते हैं 2.50 से बढ़कर 2.57 हो चुका है, और उस लेकिन जो प्रीवियस क्वार्टर था उसमें 2.93 का ईपीएस था जो घटकर इस बार 2.57 रह गया। लेकिन यही अगर आप एक ईपीएस दूसरा वाला देखेंगे वो 2.95 का है जो बढ़कर 2.98 हुआ है, और वो प्रीवियस क्वार्टर में 2.74 का था जो भी 2.98 हो चुका है। तो ये होते क्या उन्हें, देखिए पहला तो होता है before net movement in regulatory deferral balances और दूसरा होता है after net movement in regulatory deferral balances. तो जो बिफोर मूवमेंट नेट मूवमेंट है उसमें कंपनी का जो क्यू वन क्यू तौर पर ईपीएस है वो घटता हुआ नजर आया, लेकिन ज़्यादातर देखते कौन सा है, आफ्टर नेट मूवमेंट वाला ही देखते। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर है वो आपको सालाना तौर पर भी और क्यू वन क्यू तौर पर भी इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो नंबर्स किस प्रकार के हैं, नंबर्स मुझे ओके ओके दिखे, लेकिन जैसे मैंने कहा था हम बात करेंगे कंपनी के नंबर्स को on the basis of expectations. तो एक्सपेक्टेशंस क्या थी, सीएनबीसी का एक पोल था, उसके हिसाब से कंपनी का रेवेन्यू करीबन 8.5% ज़्यादा आया है उनके अनुमान से, उनका जो अनुमान था उसका 8.5% ज़्यादा आया, लेकिन जो रेवेन्यू था वो 6.3% उनके अनुमान से कम आता हुआ नजर आया। करीबन उनकी एक्सपेक्टेशंस थी 15,635 करोड़, आया कितना है 14,651 करोड़। इबिटा का उनका एक्सपेक्टेशंस था 2860 करोड़ का, करीबन 15.5% ये भी कम आया है, कितना आया है 2416 करोड़। वहीं दोस्तों जो मार्जिन्स थे वो 18.3%, सबसे इंपॉर्टेंट है कि मार्जिन उनकी एक्सपेक्टेशन से 180 बेसिस पॉइंट्स कम आए, 180 बेसिस पॉइंट्स काफ़ी ज़्यादा होता है, 18.3% पे आने चाहिए थे, 16.5% पर आए। तो इसका मतलब ये है ओवरऑल कि एक्सपेक्टेशन से बिलो थोड़े से नंबर्स हमको देखने को मिल सकते हैं। अगर आप सिर्फ मुनाफे को हटा दें तो बाकी हर जगह हमको एक्सपेक्टेशन से, एक्सपेक्टेशन से बिलो ही नंबर्स देखने को मिल रहे हैं, ये साफ-साफ बात दिख रही है। ज़रूर हम कह सकते हैं कि सालाना तौर पे कंपनी का परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है, 2.3% मुनाफा बढ़ रहा है, 3.7% रेवेन्यू बढ़ रहा है, 3.6% एबिटा बढ़ रहा है, बट मार्जिन्स में दोस्तों कंपनी वो कमाल नहीं कर पाई जो कंपनी को करना था। मार्जिन्स 18.3% की एक्सपेक्टेशंस थी बट आए हैं 16.5%। तो ये ही एक नेगेटिव बात हो सकती है दोस्तों, जिसके कारण आपको मंडे को स्टॉक में फॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो कंपनी के मार्जिन्स है वो उस प्रकार के देखने को नहीं मिले जिस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस थी। कंपनी के सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर ने कहा है कि हमारा जो कोर बिजनेस है वो कंटिन्यू करेगा, बढ़िया परफॉर्म करता हुआ नजर आएगा और हेल्प करता हुआ देखने को मिलेगा कंपनी को clock its seventeenth consecutive पीएटी यानी कंपनी ने सत्रहवा ये इनका क्वार्टर है जहाँ पर लगातार तो मुनाफा रिपोर्ट कर रही है। उनका मानना है कि हमारी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस है वो शो करती है कि हमारी फंडामेंटल्स ऑफ एक्सेलेंस काफ़ी है इन ऑपरेशनल परफॉर्मेंस और प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटी भी कंपनी की बढ़िया है। कंपनी ने भी कहा है कि जो कंट्री है उसके अंदर एक सर्ज देखने को मिल रहा है पावर डिमांड के अंदर और Tata Power वेल पोजिशनड है कि वो इस पूरी ग्रोथ को कैपिटलाइज करता हुआ देखने को मिलेगा, इस पूरे मोमेंटम को कैपिटलाइज करता हुआ देखने को मिलेगा with its cutting edge, customised and cost effective clean and green energy solutions. ऐसा दोस्तों कंपनी के सीईओ और एमडी प्रवीर सिन्हा साहब ने साफ-साफ इधर कहा है। तो क्या होगा मंडे को, अब ये बात करते हैं। कंपनी की दोस्तों अर्निंग्स ओके ओके है, क्योंकि अगर आप शेयर में देखेंगे पिछले कुछ एक महीने में तो बहुत अच्छा मूव देखने को मिला है और लास्ट छः महीने में भी बहुत तगड़ा मूव देखने को मिला है। पिछले एक महीने में जिस तरीके का मूव देखने को मिला है ये दिखा रहा था कि दोस्तों कंपनी की परफॉर्मेंस बढ़िया आने की एक्सपेक्टेशंस मार्केट कर रहा है। बट अभी जो नंबर्स निकल कर आए हैं उससे पहले भी हम कह सकते हैं थोड़ा बहुत आज हमको एक मुनाफा वसूली देखने को मिल गई। 412.90 का इसका 52 वीक हाई है, जहां से स्टॉक अब 392.45 पे ट्रेड कर रहा है, यानी ज़्यादा दूर तो नहीं है। मेरे हिसाब से देखिए नंबर्स को हमको उस फेस पे देखना चाहिए कि नंबर्स आर ओके, कोई बहुत ब्रिलियंट नहीं है। तो हो सकता है कि मंडे को आपको यहाँ पर थोड़ी सी मुनाफा वसूली देखने को मिले रादर देन कि हम तेज़ी की एक्सपेक्टेशंस करते हैं। कितनी मुनाफा वसूली आएगी ये अपने आप में क्वेश्चनेबल है कि कितना स्टॉक गिरता हुआ नजर आएगा, कितना मार्केट यहाँ पर रिएक्शन देता हुआ नजर आएगा, ये देखने वाली बात होगी। क्योंकि यहाँ पर नंबर्स को जैसे मैंने कहा बहुत बुरा कहीं नहीं, कहीं से कहीं तक नहीं कहा जा सकता है। नंबर्स ओके ओके हैं, ना बहुत अच्छे हैं ना बहुत ख़राब है, इट्स ओके, मॉडरेट नंबर्स है। तो इसलिए मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत स्टॉक में मुनाफा वसूली अगर आपको और देखने को मिलती है तो वो कोई चौंकाने वाली बात है, फिर हैरान करने वाली बात नहीं है। बिकॉज कंपनी के नंबर्स उस तरीके के आए हैं, बाजार की एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी। बिकॉज जिस तरीके से दोस्तों कंपनीज नंबर्स पोस्ट कर रही है पावर जनरेशन कंपनीज, नंबर्स यहाँ पर भी और अच्छे आने की एक्सपेक्टेशंस थी कि कंपनी रेवेन्यू फ्रंट पे, मार्जिन फ्रंट पे और बेहतर परफॉर्मेंस करेगी। पर ठीक है, कंपनी की कमेंट्री पॉजिटिव नज़र आती है। कंपनी की कमेंट्री में यही लगता है कि हाँ पावर जो डिमांड है जिस तरीके से भारत में बढ़ रही है, इसका सीधा सीधा उनको फ़ायदा होता हुआ देखने को मिलेगा, सीधा सीधा उसका इम्पैक्ट आपको आने वाले कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स में देखने को मिलेगा। की नंबर की जो थिंग है वो यही है दोस्तों, कंपनी अपने मार्जिन्स को कितना यहाँ पर बढ़ा सकती है। बिकॉज देखिए सारा खेल जो होता है वो है मार्जिन्स का, कि कंपनी कितना मार्जिन बना पा रही है, ये देखने वाली बात दोस्तों होने वाली है। इसी के ऊपर देखिए मंडे को मार्केट का रिएक्शन होने वाला है। अगर बाजार समझता है कि नहीं ये सही मार्जिन है और लॉन्ग टर्म में कंपनी बढ़िया कर देगी तो फिर तो स्टॉक चल जाएगा। बट अगर बाजार को लगता है कि नहीं हमारी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी और मार्जिन्स और ऊपर आने चाहिए थे, तो फिर देखिए मार्केट हो सकता है कि आपको थोड़ा सा हार्श रिएक्शन में दिखा दे कि एक थोड़ा बहुत तुमको कट अच्छा देखने को मिल जाए। तो लेट्स सी होता क्या है। बाकी टेक्निकली स्टॉक अभी भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आज की मुनाफा वसूली से कोई खास फर्क पड़ता नहीं है स्टॉक में, ऐसे हमने पहले भी मूव्स देख रखे हैं। बाकी ये बात ज़रूर है कि चार सौ रुपये के ऊपर स्टॉक को टिकना किस तरीके से वो देखने वाली बात होगी, बिकॉज वहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक कायम रहे, फिर जाकर हम एक बढ़िया और अप मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। बाकी आप लोगों का ओपिनियन क्या है नंबर्स के ऊपर कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में तो इतना ही था। Thank you friends for watching this.